नमस्कार प्रोग्रामर्स, एक बार फिर से स्वागत है heysushil यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अभी हमने प्रीवियस वीडियो में बात की थी कि कैसे codeigniter के अंदर हम कुछ अलग तरीके का वर्क कर सकते हैं, जैसे कि अगर हमको मल्टीपल यूज़र टाइप कैटेगरी बनानी है तो वो हम कैसे करेंगे। इसके अलावा हमको अगर क्या कहते हैं इसके अंदर कुछ रिस्ट्रिक्शंस देते हैं, परमिशन देने हैं, तो वो सारी चीज़ें हम कैसे करेंगे, वो सारी चीज़ें हमने देखी। इसके अंदर एक छोटी सी चीज़ रह गई थी। आ, अगर आपको थोड़ा सा इंटरेस्ट आ रहा है और अभी आप बेसिक पर हैं, थोड़ा सा और एडवांस अपने आप को बनाना चाहते हैं codeigniter से, तो आप इस प्लेलिस्ट को तो पूरा फॉलो कर रहे हैं, आप देख रहे हैं, समझ रहे हैं कोड को, कोड का स्ट्रक्चर बिहेवियर समझ रहे हैं। साथ में codeigniter का अपना खुद का एक प्रॉपर अच्छा डॉक्यूमेंटेशन है जिसकी मदद से आप काफ़ी सारी चीज़ें सीख सकते हैं। तो मैं पहले उसी के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ, क्योंकि पीछे वाले वीडियो में मुझे उसको बताना था और वो रह गया था। तो जब भी हम codeigniter का प्रोजेक्ट इंस्टॉल करते हैं अपने सिस्टम में, तो उसी के साथ में हमको लोकल डॉक्यूमेंटेशन भी पूरा का पूरा मिल जाता है। जैसे अभी हमारा जो क्या कहते हैं प्रोजेक्ट का फोल्डर बना रखा था हमने, उसको बनाया था रेफरल सिस्टम नाम से, और इसके अंदर मल्टीपल आपको दिख रहे हैं फोल्डर्स। इसी में एक फोल्डर आपको दिखेगा यूज़र गाइड, मतलब कि जो मेन प्रोजेक्ट का फोल्डर बनाया हो उसी के अंदर, जैसे यहाँ पर एप्लीकेशन है, एसेट्स हमने बनाया था, एचटीएमएल टेम्पलेट्स हमने बनाया था, ताकि जो हमारा मेन एडमिन लाइट का टेम्पलेट था उसको हमने इसके अंदर सेफली रखा था। इनकेस अगर कुछ भी होता है तो यहाँ से हम यूज कर सकते हैं। इसमें सिस्टम था और ये जो है ये है यूज़र गाइड। तो इसके लिए करना क्या है, हम सीधे ब्राउज़र पे चलेंगे। हमारे प्रोजेक्ट का नाम क्या लिखा हमने, लोकल होस्ट, इसके बाद में हमारा प्रोजेक्ट का नाम हमने दिया अकाउंट, और इसके बाद में यूज़र गाइड लिखकर जैसे ही एंटर करेंगे हम, हमको ये वाला डॉक्यूमेंटेशन मिल जाता है। तो codeigniter ने बहुत ही सिंपल वे में यहाँ पर समझाया हुआ है। जैसे अगर हम यहाँ पर देखना चाहें तो वेलकम टू codeigniter है, इंस्टॉलेशन इंस्ट्रक्शन है, तो इंस्टॉलेशन इंस्ट्रक्शन बहुत ही आसान है। ओवरव्यू आप थोड़ा बहुत देख सकते हैं, मतलब कि codeigniter एमवीसी framework पे काम करता है, एमवी और सी का क्या मतलब, वो सारी चीज़ें उन्होंने इसमें बताई है। ट्यूटोरियल्स इन्होंने दिए हैं थोड़े से कि मतलब कि छोटा छोटा सा प्रोजेक्ट बनाकर आप देख सको, बहुत ही माइन्यूट से, जिससे कि आपको आइडिया लगे कि व्यू में कैसे काम होता है, मॉडल में कैसे होता है और कंट्रोलर में कैसे होता है। इसके अलावा यहाँ पर है कंट्रीब्यूटिंग, मतलब कि आप क्या कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, और फिर यहाँ से स्टार्ट होता है जनरल टॉपिक्स, और फिर लाइब्रेरीज का डेटाबेस, मतलब कि यहाँ से कहानी एक्चुअल में चालू होती है। अदरवाइज जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपको ये लेफ्ट वाले हिस्से के अलावा यहाँ पर जो राइट हिस्सा दिख रहा है, यहाँ पर भी आपको यही सारी चीज़ें मिलती हैं। जैसे यूज़र गाइड में लाइसेंस वगैरह के बारे में बताया, फिर वेलकम, और तो इसको पढ़ते समय क्या कर सकते हैं आप, राइट क्लिक करके नए टैब में इसको ओपन कर लीजिए, ताकि ये इंडेक्स आपका सेव बना रहेगा और यहाँ से आप पढ़ते रहेंगे। जैसे वेलकम पे आए, वेलकम टू codeigniter, वो सीधे यहाँ पर उठाकर आपको फेंक दिया। बेसिक इन्फो पे आते हैं तो बेसिक इन्फो नीचे ये दी गई है कि इसमें हम क्या जानेंगे, सर्वर रिक्वायरमेंट्स क्या है, क्रेडिट्स किसको दिया गया है, इंस्टॉलेशन का प्रोसेस क्या है, फिर इंट्रोडक्शन है, ट्यूटोरियल, मतलब कि यहाँ पर जो चीज़ें थी वही यहाँ पर है। तो अब जैसे यहाँ से हम अगर कुछ सिंपल चीज़ों पे चलते हैं, सबसे पहले codeigniter का ओवरव्यू क्लिक किया। codeigniter के ओवरव्यू में आपको वही सारी चीज़ें, मतलब कि स्टार्ट कैसे करेंगे, क्या है codeigniter, इसके सपोर्टिंग फीचर्स क्या हैं, एप्लीकेशन का फ्लो चार्ट क्या है, मॉडल व्यू कंट्रोलर क्या है और पूरा का पूरा जो codeigniter का आर्किटेक्चरल गोल है वो क्या है। तो ये थोड़ा सा आप डिटेल ले लीजिएगा, अगर अभी आपको नहीं पता है तो बिल्कुल आप थोड़ा सा समय देकर इसको पढ़ेंगे तो codeigniter थोड़ा और अच्छे से आपको समझ में आने लगेगा। बाकी ट्यूटोरियल में आपको क्या दिया गया है यहाँ पर कि इन्होंने आपको बताया है कि ये कैसे काम करता है, स्टैटिक पेज बनाया गया है, इसमें न्यूज़ सेक्शंस बनाकर आपको बताया, न्यूज़ सेक्शन करके एक छोटा सा प्रोजेक्ट ये आपको इसमें बताएंगे कि कैसे कैसे आप बनाओगे, और उसके बाद में क्रिएट न्यूज़ आइटम्स आप कैसे बनाओगे, और फिर लास्ट में ये बताएंगे कि ठीक है मॉडल व्यू कंट्रोल का पूरा स्ट्रक्चर कैसा चल रहा है। इनकेस अगर अभी आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है codeigniter में तो आप ये छोटा सा प्रोजेक्ट खुद से कर कर देख सकते हैं। ध्यान रहे आप बहुत ज़्यादा इसके लिए चिंता मत करो। इनकेस अगर codeigniter का कोई प्रोजेक्ट गड़बड़ हो जाता है तो आप उसको साइड करो, फिर से नए सिरे से आप सेटअप करके फिर से करना चालू करो। दो चार दस बार करोगे तो आपकी हैबिट भी बन जाएगी और प्लस आपको आइडिया आने लगेगा कि ठीक है कि codeigniter का बेस वर्क कैसे चल रहा है। तो जैसे इस प्रोजेक्ट को ही आपको बनाना हो तो आप इतना टेंशन लेकर मत बनाओ कि एक एक कोड देख देख कर बहुत सही सही लिखो, नहीं, करते जाओ। एरर आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, साइड करो, दूसरी बार दूसरा इंस्टॉल कर लो और ये वाले प्रोजेक्ट को डिलीट कर दो, दूसरे वाले को सेटअप करके फिर करो, दो चार पाँच बार करोगे तो आपका जो स्टार्टिंग का फेज है codeigniter सेटअप करके वर्क करने का वो क्लियर हो जाएगा। और जब हम नए होते हैं तो चीज़ों को हमें बार बार करना पड़ता है। हाँ, कुछ एक स्टूडेंट्स होते हैं जिनको कि पहली बार में दूसरी बार में समझ में आ जाता है, अदरवाइज नॉर्मली होता यही है कि हमको इसको कई बार करना पड़ता है और तब जाकर हमको समझ में आता है। और एट द लास्ट अगर हम जनरल टॉपिक पर आते हैं तो जनरल टॉपिक आपको यहीं पर सारी चीज़ें मिलेंगी, यानी कि बेसिक ऑफ codeigniter आपको यहाँ से बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इन्होंने कंट्रोलर बनाया बताया है, रिवर्स रिजर्व नेम, मतलब कि बहुत सारे ऐसे जैसे आ, अगर आपने पहले सी सी प्लस प्लस थोड़ा बहुत पढ़ा है या पी एच पी में ही पढ़ा है तो हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का जो सिस्टमेटिक वे होता है वो सेम टू सेम होता है। तो कुछ कीवर्ड्स होते हैं, आ, हम कीवर्ड्स उनको बोलते हैं, मतलब कि वो पहले से ही प्री डिफाइन होते हैं, तो उनके नाम से हम दोबारा से कोई वेरिएबल या दूसरी चीज़ें नहीं बनाते, मतलब फंक्शन का नाम हो गया, क्लास का नाम हो गया या वेरिएबल का नाम हो गया, तो हम जो पहले से प्री डिफाइंड कीवर्ड है उनके नाम से हम नहीं बनाते हैं। वही सारी चीज़ें यहाँ हैं। फिर व्यू में क्या होता है, मॉडल में क्या होता है, इसके अंदर हेल्पर्स होते हैं, लाइब्रेरीज होती है, और क्या कहते हैं, हम नई लाइब्रेरी कैसे बनाएं या नया हेल्पर हम अपना खुद का बनाना चाहते हैं तो वो कैसे बनाएं, इसके अंदर बहुत सारे ड्राइव्स मिलते हैं, वो क्या चीज़ें होती हैं, वो किस किस चीज़ के लिए काम करती हैं, हम अपना खुद का ड्राइवर बनाना चाहें तो कैसे बनाएंगे, या कोर सिस्टम क्लासेस जो हैं वो अगर हैं तो उसी की जगह हम अपनी कोर सिस्टम क्लासेस बनाना चाहें तो कैसे बनाएंगे। मतलब कि ओवरऑल codeigniter के अंदर बनी बनाई चीज़ें या हमको अपने तरीके से चाहिए तो हम कैसे बनाएं, वो सारी डिटेल यहाँ पर बहुत अच्छे से दी गई है। तो एक बार इसको आप गो थ्रू करिएगा इत्मीनान से, अगर कहीं भी फंसते हैं तो आप मुझे कमेंट करिए। इसी वीडियो में कमेंट करेंगे तो मेरे लिए आसान रहेगा रिप्लाई करना, और मैं कोशिश करूँगा। कभी-कभी होता है कि मुझे दिन, दो दिन, तीन दिन लग जाता है रिप्लाई करने में, क्योंकि और भी कई सारे काम पड़ जाते हैं। इनकेस अगर देख लेता हूँ तो मैं रिप्लाई कर दिया करता हूँ। तो आप थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा रिप्लाई के साथ में, क्योंकि कई सारे लोग आ, क्या कहते हैं एक या दो दिन में फ्रस्ट्रेट होने लगते हैं, तो ऐसा नहीं है, कभी-कभी समय लग जाता है। तो आप उस समय में अपना आगे बढ़िए और जो काम कर रहे हैं वो करते रहिए, बाकी मैं कोशिश करूँगा। या फिर आप में से अगर किसी को उसका आंसर आता है तो आप भी नीचे कमेंट कर सकते हैं। जैसे किसी ने कोई क्वेश्चन किया है, अगर आप में से किसी को भी उसका आंसर आता है तो आप भी कमेंट करिए। बहुत ज़्यादा क्या होगा, गलत होगा तो आप उस पर डिस्कशन करेंगे, कई लोगों का डिस्कशन होगा तो कंक्लूजन में कुछ ना कुछ सही आएगा ही आएगा। तो कोशिश करिए कमेंट का हिस्सा आप भी बनिए, क्वेश्चन करिए, आंसर दीजिए और मैं भी साथ में हूँ। ठीक है, ये हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। अब आते हैं हम अपने जो बचे हुए काम है उस पर। तो अभी हमको क्या करना है, हमारा जो मोस्ट ऑफ द डेवलपमेंट का स्ट्रक्चर था वो हो गया था। अब हमने जो ट्रांजैक्शन बनाया था, मतलब प्रोफाइल क्रिएट कर लिया और इंडिविजुअल ट्रांजैक्शंस हमने बनाए थे कि कोई भी एक कस्टमर मल्टीपल क्या कहते हैं विड्रॉल या डिपॉजिट कर रहा है तो उसकी एक ट्रांजैक्शन हिस्ट्री बन रही है और उसको हमें पासबुक में प्रिंट कराना है। दैट मीन्स कि हम कस्टमर को एक पासबुक देंगे और वो पासबुक हम कौन सा दे रहे हैं, बैंक ऑफ बड़ौदा या जनरल आ, कुछ बैंक हैं जिनके पासबुक बैंक ऑफ बड़ौदा की साइज़ में आते हैं। तो पासबुक की साइज़ असल में क्या रख है, पासबुक की साइज़ है टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, इसकी विड्थ है और हाइट है फोर्टीन सेंटीमीटर। तो मैंने इसको कन्वर्ट कर लिया है पिक्सल्स में। तो हमको जो विड्थ रखना है एक पासबुक का वो रखना है थ्री नाइन सिक्स पिक्सल रहेगा विड्थ और हाइट रहेगी इसकी फाइव थ्री जीरो पिक्सल। तो अब अगर ये क्लियर है दैट मीन्स कि हमको इसके लिए हार्ड कोडेड सीएसएस देना है कि विड्थ इतनी ही रहनी है और हाइट इतनी ही रहनी है। तो ये चीज़ दिमाग में लेकर चलना है। बाकी जो पासबुक का फ्रंट पेज होता है वो और जो उसके अंदर के ट्रांजैक्शन के पेज होते हैं वो हमको दो सेपरेट काम करने हैं। तो इसी को मैंने यहाँ पर पहला पॉइंट हमारा हो गया कि हमको डॉक्यूमेंटेशन की बात करनी थी। अब दूसरा क्या है कि हमको प्रोफाइल जो है इसके पासपोर्ट के लिए फ्रंट पेज के लिए अलग से डिज़ाइन करना पड़ेगा। रीज़न ये है कि पासपोर्ट का पहला पेज जो है उसके लिए रिक्वेस्ट एक ही बार करनी है कि ठीक है एक नया कस्टमर आया है जिसका पासपोर्ट का फ्रंट पेज जो है वो प्रिंट करना है, वो एक बार हो गया। इसके बाद में फिर उसके अंदर के ट्रांजेक्शन्स का वर्क चलना है। तो अब हम चलते हैं अपने कोड पर, और कोड पे अगर आते हैं तो इसी के साथ में हम चलते हैं अपने, अब इसका काम नहीं रह गया है, डैशबोर्ड पे आए, लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद में अगर हम ऑल कस्टमर्स में आते हैं तो ऑल कस्टमर्स में हमको सारे कस्टमर्स की लिस्ट मिल जाती है। इसमें से हम किसी भी एक कस्टमर पर क्लिक करते हैं, सपोज दैट हमने heysushil पे क्लिक किया, यहाँ पर एक ट्रांजैक्शन है। अभी हमने प्रीवियसली क्या किया था कि एक प्रिंट का बटन दिया था जिसके क्लिक से क्या हो रहा था, एक नए टैब में प्रिंट का लेआउट आ जाता है और पॉपअप में हमको प्रिंट का मैसेज आता था कि ठीक है ये लेआउट है और इस लेआउट को हम प्रिंट करना चाहते हैं या सेव करना चाहते हैं, वो ऑप्शन हमको यहाँ से मिल जाता है। दैट मीन्स कि ये वाला जो ऑप्शन आ रहा है ये हम क्रोम की मदद से ले रहे हैं, मतलब ब्राउज़र का अपना फैसिलिटी होता है। जैसे क्रोम हमको बाय डिफ़ॉल्ट यही फैसिलिटी देता है, किसकी मदद से, कंट्रोल के साथ में हम पी क्लिक करेंगे तब भी हमको यही चीज़ मिलेगी।
तो अब अभी जैसे कि ये पेज पर जो डिटेल्स थी वो मिल गई, ठीक, बाकी ये नया टैब था। तो अभी हम क्या करते हैं, सबसे पहले पासबुक के लिए हम यहीं पर एक बटन दे देते हैं। अब उसको हम देना चाहें तो यहाँ दे सकते हैं या यहाँ कहीं दे सकते हैं। तो हम ऐसा करते हैं, उस बटन को हम यहाँ पर देते हैं कि print front page of passbook या प्रिंट फ्रंट पेज। तो प्रिंट फ्रंट पेज करके हम एक यहाँ पर दे देते हैं बटन, और उस बटन के क्लिक पर केवल और केवल जो फ्रंट पेज है पासबुक का, केवल और केवल उसी की एंट्री प्रिंट होगी। अब इसके लिए अगर हम पहले समझना चाहें तो जो डिटेल्स हमने एक कस्टमर्स के लिए ली थी रजिस्ट्रेशन कराते समय, इसी में से कुछ एक डिटेल्स हम पासबुक पे प्रिंट कराएंगे। जैसे कस्टमर का नाम हो गया, उसका यूनिक आईडी जो है ये वाला वो हो गया, प्लस उसका पता हो गया, हम पता देना चाहें उसका पता हो गया, उसका मोबाइल नंबर हो गया, उसका आधार नंबर हो गया। इतनी चीज़ें देने के साथ में बस इतने पे ही हम उसका जो फ्रंट पेज है वो प्रिंट करा देंगे। तो अब हमको सबसे पहले कहाँ चलना पड़ेगा, जो कस्टमर प्रोफाइल नाम का हमने पेज बनाया था हमको चलना पड़ेगा वहाँ पर। मतलब हम आ जाते हैं अपने एप्लीकेशन के अंदर और एप्लीकेशन में चलते हैं व्यूज़ पर, और व्यूज़ पर हम चलते हैं जो हमने यहाँ पर मल्टीपल पेजेस बना के रखे थे। तो टेम्पलेट में तो हमने टेम्पलेट बनाया था और पेजेस में यहाँ पर मल्टीपल डिफरेंट पेजेस पड़े थे। तो हमारा जो पेज है वो पेज कहाँ गए हमारे पेजेस, ठीक है एक मिनट, विजिट्स है, गैलरी है, यहाँ पर चार्ट्स है, फॉर्म्स है, लेआउट है। ओके, हमारे पेजेस अकाउंट में ऑल कस्टमर डिटेल्स पे आते हैं हम। ये पेज कहाँ पड़ा हुआ है, कस्टमर्स पे पड़ा हुआ है। व्यूज़ में एक हमने जो बनाया था कस्टमर यहीं पर है। तो इसी के अंदर हमने क्या बनाया था, एक हमने बनाया था कस्टमर प्रोफाइल प्रिंट और एक हमने नाम बनाया था कस्टमर प्रिंट। हमको चाहिए था ये वाला पेज। इस पेज पर आ गए, एक्सप्लोरर को हम मिनिमाइज करते हैं। अब यहाँ पर हमको क्या करना है, एक बटन देना है, और वो बटन कहाँ देना है, यहाँ पर। जैसे हमने डेट फिल्टर जो लगाया है इसी के ठीक पहले हम दे देते हैं एक बटन। तो डेट फिल्टर यहाँ पर लगा था, ये डेट इनपुट लगा था, क्लास एक डिव हमने लिया था, इसी के ठीक पहले हम दे देते हैं एक और बटन। तो इस बटन के लिए हम क्या कर सकते हैं, सिंपली बटन वाला जो कोड है वही हम कॉपी कर लेते हैं। तो बटन वाला कोड यहाँ पर है, ठीक है, ये बटन का कोड से अच्छा है कि हम अपना ही बटन का कोड देते हैं। यहाँ पर एंकर टैग के साथ में हम ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो सिस्टम कुछ प्रॉब्लम कर रहा है शायद, ठीक है। अभी हम केवल यहाँ पर देते हैं प्रिंट फ्रंट पेज।
और इसको एक बार हम रिफ़्रेश करके यहाँ पर देख लेते हैं कि इसका क्या आ रहा है। ठीक है, ये यहाँ पर दे रहा है, दैट मीन्स कि हमको इसको डिव ग्रुप में लेना पड़ेगा, अदरवाइज़ ये जो है प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अभी जैसे ये डिव क्लास एक बनी थी, ये पूरी की पूरी क्लास किसके लिए बनी, फॉर्म ग्रुप बनाया गया और उसमें इनपुट ग्रुप बनाया गया। अब ये इनपुट ग्रुप एक था जो इसके लिए काम कर रहा है, वैसे ही एक इनपुट ग्रुप हमको और बनाना पड़ेगा। इसी को मिनिमाइज करते हैं और इसी कोड को हम दोबारा से क्या करते हैं, कॉपी करते हैं और यहीं पर हम पेस्ट कर लेते हैं दोबारा से। ठीक है, और इसका इंडेंटेशन सही कर लेते हैं और अब हम एक बार इसको फिर से रिफ्रेश करते हैं। ओके, ये ऊपर नीचे ले ले रहा है, ये चीज़ ठीक नहीं है क्योंकि ये फॉर्म ग्रुप बना रहा है। ओके, ओ हो हो हो, ये प्रॉब्लम इसलिए हो रही है, हम कंट्रोल जेड करते हैं। यहाँ पे हमने लिया था कॉल फोर, मतलब कि कॉलन फोर लिया है, और एक हमने लिया है कॉल एट, और ये किस लिए लिया था, जो हम यहाँ पर ये लिखे हुए हैं heysushil ट्रांजेक्शन डिटेल। तो हम ये कर सकते हैं कि इसको हम तोड़ देते हैं चार में, और यहीं पर हम पूरा का पूरा जैसे ये लिए थे यही same to same copy paste करते हैं एक और। ठीक, इसको हमने किया मिनिमाइज और इस वाले को हमने ओपन किया। नहीं समझ में आया होगा, एक बार रिफ्रेश करते हैं, अभी आपको देखकर समझ में आ जाएगा। देखा, चार के कॉलन में ये आ गया, चार के कॉलन में ये आ गया और चार के कॉलन में ये आ गया। तो अब करना क्या है, ये डिटेल तो हमको रखनी नहीं है यहाँ पर, तो हम इसको हटा देते हैं। तो डिव ये था, फॉर्म हमको रखना नहीं है, तो हम क्या किए, इस फॉर्म को यहाँ से हम्म, हटा देते हैं। ठीक है, और ये फॉर्म भी यहाँ से ख़त्म हो गया, बचता है ये, तो इसको हम एक स्टेप आगे ले लेते हैं और इसके अंदर बचा ये इनपुट ग्रुप। अब ये इनपुट ग्रुप जो है इसके अंदर ये था बटन और ये था बटन। ठीक है, तो यहाँ पर हम ले लेते हैं फ्रंट पेज प्रिंट। ठीक है, इतना ये हो गया। और इसके बाद में यहाँ पर हमने डबल स्पेस दिया था और ये कैलेंडर के लिए आइकन लिया गया था जो कि अब लेने की ज़रूरत नहीं रही। कौन सा वाला, ये वाला आइकन जो लिया गया था, और ये गो के लिए, तो ये लेने की ज़रूरत अब नहीं रह गई, इसलिए हम क्या करेंगे, इतना हम अभी के लिए कमेंट करते हैं और बचता है ये इनपुट। तो इस इनपुट को भी हम क्या करते हैं, अभी के लिए इतना पूरा कमेंट करते हैं। आ जाते हैं यहाँ पर और देते हैं एंकर टैग। हालांकि ये भी रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अभी हम इसको डिलीट कर देंगे। ऐसा करते हैं कि इतना हम कॉपी करते हैं क्योंकि हम अपना जो नाम है वो तो हम बटन पे ही दे दे रहे हैं और इसके क्लिक पर जो काम होना है वो दिखा ही रहे हैं।
ठीक है, ये आ गया। अब इस पर हमको कोई एक क्लास दे देनी है, मतलब कि बटन के लिए। तो बटन के लिए हम ले सकते हैं, कहाँ से ले लेते हैं, यहाँ पर कोई बटन वैसे तो दिख नहीं रहा है, एक बटन ये है, हमको लेना पड़ेगा। कस्टमर, कस्टमर डिपॉजिट वाला पेज है, यहाँ पर ये सबमिट वाला बटन है। हम यहीं से कोड चाहें, जैसे इसकी क्लास हमको चाहिए है कि क्लास में हमने क्या दिया था, तो यहीं से हम डायरेक्ट इंस्पेक्ट एलिमेंट ओपन करते हैं और इंस्पेक्ट एलिमेंट ओपन करते हैं। टूल टिप को यहाँ से क्लिक किया हमने और आ गए इस पर क्लिक किया। हमको क्या चाहिए था, ये वाली क्लास चाहिए थी। इस क्लास को हमने यहाँ से कॉपी किया और लेकर आते हैं यहाँ पर। और इसके बाद में हमको क्या करना है, सिंपली जो ये है इसी के ठीक पहले यहीं पर हमने एक क्लास कॉल किया और वहाँ पर दे दिया प्राइमरी। इतने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ से चलते हैं हम बैक और इसको हमने कट कर दिया। दिख रहा है आपको फ्रंट पेज प्रिंट, मतलब कि हमने क्लास को कॉल किया और उसी से हमारी ये डिज़ाइन इस पर आ गई। कलर दूसरा देना चाहें हम दे सकते हैं, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सपोज दैट हम यहाँ पे वार्निंग ले लेते हैं, ठीक, इससे इसका कलर जो है वो येलोइश हो जाएगा। ठीक है, क्या गड़बड़ हुई, वार्निंग नहीं था, मैं भूल रहा हूँ, थोड़ा सा भूल रहा हूँ। अच्छा वार्निंग ही था, ठीक है, स्पेलिंग गलत लिखी थी। फ्रंट पेज प्रिंट येलो पे आ गया, ठीक है। तो इतना काम हो गया। अब इसके क्लिक पे हमको काम करना है। काम क्या करना है ये ध्यान रहे, जैसे इस प्रिंट के क्लिक पे हम क्या कर रहे हैं, एक नया पेज ओपन कर रहे हैं, दिख रहा है। ऐसे ही हमको एक नया पेज पहले ओपन कराना है और ओपन कराने के बाद में इसकी डिज़ाइनिंग हमको करनी है पूरी सेपरेट। दैट मीन्स कि यही वाला जो पेज है, यही वाला जो पेज हमने पहले बनाया था कस्टमर प्रोफाइल के लिए, हम लेने वाले हैं इसी को, लेकिन ये पूरा का पूरा ब्लैंक करके हम इसमें देंगे कोड अपने हिसाब से। चलो करके देखते हैं इसको हम पहले। तो अब ये फ्रंट पेज है, मतलब कि हमको पहले इसको क्या करना पड़ेगा, एक अलॉट करना पड़ेगा क्या, कंट्रोलर में मेथड। तो हम चलते हैं सबसे पहले कंट्रोलर पे, और कंट्रोलर पे हमने यहाँ पर कस्टमर प्रोफाइल बना के रखा था, ठीक है। कस्टमर प्रोफाइल को हम टच नहीं करेंगे और इसी कस्टमर प्रोफाइल पर जो डिटेल्स थी यही सब हमने ली थी। तो इसी तरीके से हमने एक प्रिंट के लिए भी बनाया था, अगर ध्यान हो तो। इसके कोड को थोड़ा सा रिव्यू कर लेते हैं, शायद मुझे जहाँ तक याद आ रहा है, ठीक है, यहाँ से हमने नहीं लिया था, नहीं यहीं से लिया था, ये दिख रहा है। एक छोटा सा कंडीशन बना दिया था प्रिंट के लिए कि print page not equal to null है तभी हम इस प्रिंट पेज को कॉल कर रहे हैं, अदरवाइज इसको कर रहे हैं। तो ये कस्टमर प्रोफाइल प्रिंट जो है हम इसको नहीं लेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा काम दूसरी तरीके से होगा। क्या, एक तो हमको पेज बनाना है और उस पेज पे हमको क्या ले जाना है, जो भी वो कस्टमर है उसकी डिटेल हमें पास करनी है, तभी तो हम वहाँ पर उसकी डिटेल्स को शो करा पाएंगे। मतलब आ, उसका यूनिक आईडी हो गया, उसका नाम हो गया, उसका बाकी सारी डिटेल हो गई। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, एक सेपरेट मेथड बनाते हैं सबसे पहले।
तो कस्टमर डिपॉजिट फॉर्म हो गया, ये सब कुछ हो गया, यहीं पर हम बनाते हैं। और बनाने से पहले यहाँ पर हम दे देते हैं एक कमेंट। कमेंट में क्या लिखते हैं, यहाँ पर हम कस्टमर प्रोफाइल पेज पासबुक पर प्रिंट करने के लिए मेथड बना रहे हैं। याद रहे कमेंट हमेशा किया करो, कमेंट करने से हमको याद आ जाएगा कि ये हमने किस लिए बनाया था। तो एक हम लेते हैं public function, and public function के साथ में हम यहाँ पे लेते हैं प्रिंट पासबुक फ्रंट पेज, ठीक है। और इसी के साथ में हम यहाँ पर बनाते हैं इसका कोड। अब print passbook, print passbook front page पे आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पर सिंपली इको दे देते हैं चेक करने के लिए, हेलो, और हेलो के साथ में ये कॉपी करते हैं यहाँ से और इसी को हम यहाँ पर दे देते हैं, ठीक है। इतना हो गया, मतलब कि ये हमारा मेथड बन चुका है। और इसको अब कॉल कहाँ से करना है हमको, जो हमने यहाँ पर कस्टमर प्रोफाइल में ये एंकर लिख दिया है यहाँ से। तो इसके लिए हम शॉर्टकट यूज करते हैं क्या, यहाँ पर हम देते हैं बेस अंडरस्कोर यू आर एल और इसके अंदर हम कॉल करने वाले हैं वेलकम में, वेलकम मेथड से इस वाले मेथड को, ठीक है। तो अगर सब कुछ सही है दैट मीन्स कि क्लिक करने पे ये वाला पेज ओपन होना चाहिए। साथ में क्या ध्यान रखना है, ये पेज तो अभी हमको ओपन केवल करके देख लेना है, हम चाहें तो इसको अभी टारगेट करके न्यू में ओपन करते हैं, ठीक है। टारगेट अंडरस्कोर ब्लैंक कर लेते हैं, ब्लैंक। क्या होगा, क्लिक करने पर यहाँ पर ये नए टैब में ओपन होगा। तो रिफ्रेश किया हमने पेज को और क्लिक किया, ठीक है। देख रहा है वेलकम में print passbook front page method के अंदर है और हमको ये मैसेज मिल चुका है, मतलब कि हम यहाँ तक पहुँच गए, ठीक है। अब यहाँ पर हमको करना क्या है, हमें यहाँ पर सिंपली जो हमारा ये पासबुक के लिए एक नया ब्लैंक पेज बनाना है वो बनाना है, ठीक। मतलब कि ये सारा काम अब कहाँ होने वाला है। अभी एक चीज़ और ध्यान रहे, यहाँ पर हमको एक डेटा लेकर चलना है और वो डेटा क्या होगा, वो डेटा होगा कि हम यूज़र की यूनिक आईडी लेकर चलें। अब यूनिक आईडी हम यहाँ से भी पास करने को कर सकते हैं, जो आसान तरीका हो जाएगा, तो हम करेंगे वही। लेकिन सबसे पहले अभी ज़रूरी क्या है, हमको हमारे पासबुक के लिए डिज़ाइन करना है। तो आ गए हम यहाँ पर। अभी अगर ध्यान हो तो जैसे ये टेम्पलेट पेज हमने ले ही रखा था और कस्टमर प्रोफाइल प्रिंट पेज यहाँ से ले ही रहे थे, ठीक है। तो उसी तरीके से हेडर और फुटर जो है हम लेकर चलेंगे। हेडर और फुटर के लिए हम इसी वाले को कॉल कर लेंगे, ठीक। बाकी बचता क्या है हमारा ये पेज, तो हम यहाँ पर और इस और इस लाइन को हम कॉपी करते हैं और लेकर आते हैं यहाँ पर। पेस्ट किया हमने, अब ये डेटा पेज में हमको क्या चाहिए है, कस्टमर में ही चाहिए है, लेकिन कस्टमर में हमको फ्रंट पेज चाहिए है। पासबुक, पासबुक फ्रंट पेज। याद रहे नाम ऐसा देना है जिससे कि हमको बाद में भी देखकर पता चल जाए कि ये पेज किस लिए हमने बनाया था। तो फ्रंट, पासबुक फ्रंट पेज नाम से हमने एक एचटीएमएल पेज बनाना है। तो अब ये पेज जो हमको बनाना है, हम पहले से बना हुआ पेज ले सकते हैं या फिर हम खुद से बना सकते हैं। तो हम ऐसा करते हैं, कस्टमर प्रोफाइल पे आए, यहाँ पर ये यही वाली थी, इसी को हमने लिया था। तो इस पर हम राइट क्लिक करते हैं और राइट क्लिक करने पर यहाँ पर हमको क्या मिलता है, कॉपी है, डुप्लीकेट का ऑप्शन नहीं है, ठीक है कोई बात नहीं। हमने इसको कॉपी किया और यहीं पर सीधे हम कंट्रोल वी प्रेस करेंगे तो ये दिख रहा है डुप्लीकेट कॉपी बन चुकी है। राइट क्लिक करके हमको क्या करना है, बस इसको रीनेम करना है। रीनेम क्या करना है, ओके नाम रह गया जो यहाँ पर था, जस्ट अ सेकेंड, वेलकम पे आए और ये था हमारे फाइल का नाम। तो कस्टमर प्रोफाइल मतलब हम आए यहाँ पर और जो हमने कॉपी बनाई थी कहाँ गया, कस्टमर प्रोफाइल प्रिंट है, कस्टमर प्रोफाइल है और कस्टमर डिपॉजिट है, ये रहा पेज। तो राइट क्लिक किया, रीनेम पर आए और रीनेम पर हमने दे दिया इसको नाम passbook front page dot P H P. ये पेज हमारा बन गया। अब ये पेज बनने के बाद में हमको इस पर वर्क करना है तो इसको ले आते हैं यहाँ पर, ठीक। लॉगिन की ज़रूरत हमको रही नहीं, ऑल कस्टमर डिटेल को रहने देते हैं और कस्टमर प्रोफाइल जो है इसको भी रहने देते हैं, ठीक है। अब ये पेज अगर आ गया है दैट मीन्स कि हम इसको अभी अगर रिफ्रेश करेंगे तो हमको मिलना चाहिए वो पेज। जाहिर सी बात है यहाँ पर बहुत सारा एरर मिलेगा, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि ये एरर क्यों आ रहा है, ठीक है। तो अब आपका काम क्या है, मैं यहाँ पर आपके लिए काम छोड़ रहा हूँ, अगर आप कर ले जाते हो तो अच्छी बात है, अदरवाइज हम नेक्स्ट वीडियो में यही करेंगे। करना क्या है, सबसे पहले आप मुझे ये बताओ कि यहाँ पर एरर क्यों आया। इसके बाद में इस पूरे पेज का कोड जो है इसको ब्लैंक करना है। ब्लैंक करने के बाद में आपको पासबुक साइज के लिए एक एचटीएमएल के थ्रू कोड बनाना है। कोड बनाने के बाद में आपको यहाँ पर करना क्या है मैं वो बता देता हूँ आपको। तो चलो हम चलते हैं अपने नोटपैड पर और यहाँ पर मैं कुछ पॉइंट्स लिख देता हूँ। पासबुक की साइज़ आपको पता चली चुकी है, पासबुक की साइज़ पता चल चुकी है, दैट मीन्स कि इसके बाद में हमको यहाँ पर काम क्या करना है, पासबुक पर डिटेल्स फ्रंट पेज आपको बनाना है। फ्रंट पेज बनाने के साथ में इसके अंदर क्या-क्या डिटेल्स रहेगी, यूनिक आईडी हो गया यूज़र का, उसका नेम हो गया, उसका आ, एक मिनट, उसका आधार नंबर हो गया, उसका मोबाइल नंबर हो गया एंड एट द लास्ट उसका एड्रेस हो गया। ये इतनी चीज़ें आपको पासबुक के अंदर बनाना है। बैंक ऑफ बड़ौदा की नॉर्मल जो पासबुक आती है रेक्टेंगल साइज़ में, उसका हाइट और विड्थ मैंने ये फोर नंबर पॉइंट पे बता दिया है। इसी साइज़ में आपको एक एचटीएमएल डिज़ाइन करना है, वो चाहे आप सीएसएस की मदद से करो चाहे बूटस्ट्रैप की मदद से करो। डिज़ाइन करने के साथ में ये डिटेल्स उस पेज पर दिखानी है। याद रहे स्टाइल के थ्रू आपको उसकी हाइट और विड्थ एकदम सेम टू सेम लेनी है। ठीक है, आप इस कोड को करो, अगर नहीं होता है तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसको करेंगे। साथ में अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर करें, प्लस सब्सक्राइब करें। साथ में ही 1500 प्लस सब्सक्राइबर्स को मेरी तरफ से फिर से एक बार धन्यवाद कि आप मेरे साथ heysushil यूट्यूब चैनल पर जुड़े। फिर मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, कोडिंग करते रहें।